हेलो माई डियर स्टुडेंट्स तो आज आप लोगों के लिए एक विशेस जानकारी में लेकर के आया हूं जैसे कि आप सभी लोगों ने देखा कि सीजल प्रेलिम्स 2019 का रिजल्ट आ चुका है और अब सभी बच्चे जो प्रेलिम्स क्वालिफाई कर चुके हैं उन सभी स्टुडेंट्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाईया और सभी से ये रिक्वेस्ट है कि मेंस के लिए आपके पास बहुत कम टाइम है जैसे कि डेट अभी आ चुकी है 14-15 अक्टूबर की तो उस हिसाब से अगर आप देखे तो आपके पास समय बहुत कम है बहुत अच्छे से तैयारी कर दीए और एक बहुत अच्छा स्कोर आपको खड़ा करता है तो इसी के उद्देश से मैं यहां पर आया कि यहां पर मैं आपको यह बताना चाहरा हूं कि जो सीजल मेंस पर questions पूछे जाते हैं प्रतिक topic से उसमें कितना वेटेज होता है किस topic से कितने questions आते हैं मेंस के example वो सारी जानकारी मैं आपको अभी देने वाला हूं एक एक करके आप ध्यान से समझीगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको यह तैयारी को करना है तो यहां पर मैं सबसे पहले आपको बताना चाहते हूं topics नेम यहां पर लिखे हुआ है यह arithmetic सारे topics मैंने यहां पर लिख रखे हैं तो arithmetic के topic पर कितना किसका weightage है वह मैं आपको बता रहा हूं जैसे कि ratio topic है तो ratio topic में अगर आप देखे तो चार से 6 questions आते है मेंस exam पर same profit loss and discount topic ये पूरा merge topic अगर मैं बोलू profit and loss और वैसे तो अगर हम लोग नॉर्वल जब प्रेलिंस की तैयारी करते तो profit and loss topic हम लोग अलग पढ़ते हैं discount के concept हम लोग अलग पढ़ते हैं बट अगर पूरा whole topic से देखा जाए तो यहां पर mains पर 8 से 10 question आते हैं और बहुत ही बड़ा weightage है मिन्स के exam के लिए percentage topic से 4 से 6 questions पूछे जा रहे हैं SI और CI से भी 4 से 6 questions पूछे जा रहे हैं time and work and wages work and wages मिला करके 4 से 6 questions पूछे जा रहे time, speed and distance and train and races ये इतना पूरा topic मिला करके इससे भी approximately 4 से 6 questions पूछे जा रहे हैं कि ये जो मैंने लिखा है ये SNE के एकदम fix है बस चार या 6 questions पूछे जाएंगे हो सकता है एक दो questions कमिया जादा हो जाएं average topic ये भी topic बहुत बढ़ी हैं और एप्रोक्स 5 से 7 questions मेंस exam पर पूछे जाते हैं LCM SCF 3 से 5 questions पूछे जाते हैं allegation से 2 questions partnership से एक या दो questions पूछा जाता है pipe and system से एक या दो questions and vote and stream से कभी question पूछे जा रहा है कभी नहीं पूछा जा रहा है तो एक या दो question ही आने की संभावना है और इसके बाद एक topic लिखा हुआ है simplification series search indices यह मिला करके 2 से 4 questions इस पर बनते हैं मेंस के exam पर और लास एक topic आ रहा है डी आई data interpretation पांस से 8 questions इस पर पूछे जाएंगे तो यह आपका मेंस का पूरा syllabus है मतलब यह arithmetic के मैंने आपके topics बताएं इसके बाद बचते हैं आपके advance के चे topics और आपसे पूछे जाते हैं और मैं आपको discuss करूँगा नेक्स वीडियो पर पहले हम जोग इतना syllabus तयार कर लेंगे मेंस के exam के लिए और उसके बाद मैं आपको discuss करूँगा advance maths के लिए तो मैं आपको बता दू यह जितने भी topics लिखे हुए हैं यह मैं अभी target बनाऊंगा 2019 के सीजल मेंस को और इसके बाद मै 2020 के सीजल प्रेलिम्स की तैयारी कर रहे हैं वह भी इन वीडियो को जरूर देखें क्योंकि बहुत अच्छे questions में आपको करवाने वालों मैं उन फरजी questions को नहीं करूँगा जो बिल्कुल basic type को होते हैं उन questions को हम लोग यहां पर discuss नहीं करेंगे एक standard questions हम लोग उठाएंगे उन्हीं की practice करेंगे bank के भी अभी आपने देखा notification आच चुका है bank के students के लिए भी बड़ा important arithmetic topic रहेगा UPSI के बच्चों के लिए एक जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ UPSI के students के लिए देखिए UPSI के मैं देखता हूँ normally वोई students तयारी करते हैं जो गाओं देहात के बच्चे होते हैं अब उसमें क्या करते है teachers teachers एक दब हलका हलका पढ़ाने के कोशिस करते हैं कि इसी तरह से UPSI के exam पर questions आते हैं बट जो students UPSI के हैं और जो exams दे रहें लगाता है आप लोगोंने standard चेक कर लिया होगा कि UPSI के questions पूछा जाता है वो SSC और bank मर जिस लेपस आता है पूरा ना वो आप उस तरह से नहीं बोल सकते कि MTS level के questions आते हैं जिबकि normally लोग क्या करवा रहें UPSI के नाम पर एकदम छोटे-छोटे से questions आपको हलुआ type के दे देते हैं और उनीके practice करवाते हैं जब आप एक्जाम पर जाते हैं तो वहाँ पर देखते हैं कि bank की भी maths आई हुई के हुए हैं यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एससे सीजल मेंस 2019 के students के लिए साथ ही साथ जो बच्चे तैयारी कर रहें सीजल प्रलेंस 2020 की यह बैंक का जो notification आया यह UPSI का जो आने वाला है यह CDS तो इतने सब में यह सारे questions आपको घूमते फिरते नजार आएंगे questions का level मैं बता दू, questions आपको exams oriented ही मैं करवाँगा, कभी ना मेरी आततरी यह छोटे questions करवानेगे ना बहुत ज़्यादा हाई वाई cat के questions करवानेगे, जो आपके exam से exams oriented ही हम लों questions आप पर discuss करने वाले हैं चलिए अब मैं बताता हूँ आपको सीजल 2019 के मेंस के बच्चे हैं उनके लिए मैं किस तरह से practice करवाने वाला हूँ, तो आपके सामने weightage बिल्कुल लिखा हुआ है, बस same sequence मैंने उसी हिसाब से यहां पर लिख रखा है, कि सबसे पहले हम लोग ratio topic करेंगे, फिर हम लोग profit and loss discount करेंगे, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा weightage रख रहा है, हम लोग उसी sequence में बढ़ते चले जा रहे हैं, जो ज़्यादा sequence रख रहा है, उसी arrange matter पर हम लोग आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, और जो छोटे-छोटे से topic बचे हुए हैं, उनको हम लोग बिलकुल last में जाकर कर करेंगे, तो यह पूरा आज से अगर आप देखें, तो आपके पास ठीक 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 तीन महिने का टाइम है, मैं असी दिन का target बना करके चले हूँ और परड़े आपको 20 questions मैं दूँगा, 10-10 question के दो वीडियो आपको परड़े मिलेंगे, 10 question morning में मिलेंगे, 10 बजे और 10 question का व यहां पर जैसे आपने देखा, एक से लेकर के 7 तक इनका weightis ज़्यादा है, 4-6, 8-10, 4-6, 5-7, इनका weightis ज़्यादा है, तो इनकी मैं ज़्यादे practice करोंगा आपको, और इनका weightis थोड़ा सा कम है, तो इन पर कुछ questions कम होंगे, अच्छा, अब पढ़ाने का तरीका क्या रहे इस पर, तो सबसे पहले, जैसे ratio topic हम लोग ने उठाया, तो यहां पर जो मैंने आपसे दो वीडियो की बात करी है, वो एक तरह के mock test होंगे, जिस पर की ratio topic जब मैं आपको practice करोंगा, तो इस पर 100 questions का practice होगा, कितने questions का practice होगा, यह 100 questions का practice होगा, top 100 questions, अब इस पर include करूँगा मैं आप, जैसे हम लोग topics cover करेंगे, उसके बाद हम लोग ले कर के आएंगे, इस पर जितने भी 2016, 2017, 2018 में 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 जितने भी questions पूछे गए थे, वो सारे questions मैं आपको practice करवाऊंगा, with concept, with tricks, with updated tricks, optional approach पर हम लोग जादा हम लोग command हसल करेंगे, हाँ, तो यह मैं आपको बता यहाँ पर यह जितने 7 topics हैं, इस पर 100-100 questions मैं cover करवाऊंगा, means 700 questions यहाँ से cover करवाऊंगा, plus यहाँ पर यह जितने 7 topics लिखे हूँ है, इन पर top 50 परवे आपको करवाऊंगा, 50-50 बढ़िया pattern के questions आपको practice करवाऊंगा, तो 300 questions यहाँ से करवाऊंगा, total मिलाकर कि यह questions हो जाते 1050 questions आपको करवाऊंगा, बढ़िया लेवल के questions और इसके बाद, जैसे ही एक-एक topic खदम होता जाएगा, प्रतिक topic के last में मैं आपको करवाऊंगा, 2016, 17 and 18 के mains के questions ताकि आपको एक-एक topic एकदम crystal clear होता चले, तो मुझे लगता है कि एक बहतरीन तयारी होगी, अच्छा मैं इससे भी बड़ी news आपको दे दू, कि ये तैयारी जो मैं आपको करवाने वाला हूँ, ये free of cost होगी, इसका कोई भी चार्ज नहीं होगा, कोई भी चार्ज नहीं होगा, प्रेलिंश को बच्चों नो खूब महनत करी, इमानदारी के महनत के साथ आपने result दिया, तो ये एक arithmetic का part है, जितने भी topics मैंने आपको लिखे हुआ है, और जो जो मैंने आपको लिखा हुआ है, 1050 question प्लस, आपको इसके साथ ही साथ, 2016, 17 and 18 के मेंस के question आपको पूरे, जो SSC ने पूछे थे, उनको भी concept with tricks आपको करवाँगा, चलिए, अब आपकी बारी है, कि इस वीडियो को आप like करिए, share करिए, अपनी जो आपकी requirements है, वो आप comment करिए, और अपने दोस्तों में इस वीडियो को फैला दीजिए, so that जादा से जादा student को ये जानकारी मिल पाए, कि कि किस तरह का syllabus यहाँ पर मेंस के लिए करवाया है, और एक जानकारी और छोटी सी, छोटी सी जानका जो आपको चाहिए, वो आप हमारा telegram channel join करेंगे, telegram channel career adda coaching के नाम से telegram channel है, उसे आप join करेंगे, so that जैसे जैसे video cover होता जाएगा, वैसे वैसे उन questions का pdf, bilingual pdf, आपको उसी group में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप pdf ले सकते हैं, और video से आप अपनी अच्छी तरह से channel आप join कर लिजे, so that videos के साथ साथ आपको पूरा content bilingual आपको मिलता रहे, so that एक बार आप videos प्ले करिए, देख लिजे, questions को समझ लिजे, और फिर उन questions को आप पढ़ते जाए, तो part wise आपको पूरा cover करवाता जाओंगा, part 1 पर 10 question, part 2 पर 10 question, part 3 पर 10 question, तो ऐसे 100 question है, 10 parts में यह cover ह जाएगा, एक morning में part आएगा, 10 पजे, एक evening में part आएगा, 9 यह 10 पजे, तो आपको बस पहले उन question को एक बार solve कर लेना, और जो questions से नहीं आए, उनके आपको वीडियोस देख लेना, so that आपकी तैयारी बहुत बहतरीन हो जाए, और यह जो 14 October तक का target है, इसे मैं कोशिस करू जाए, so that last का जो time बचे, उस पर आप revise कर लिजे, मेंस आपको बहुत अच्छे से जाने वाला है, इस बात का पूरा promise रहेगा, thank you so much दोस्तों, जल्दी से आप अपने दोस्तों में share कर दीजे, thank you